हेलो स्टूडेंट्स, आज हमने टॉपिक स्टार्ट करना है आपका टाइम एंड डिस्टेंस। अब देखो, टाइम एंड डिस्टेंस देखने के लिए अगर कोई बच्चा वीडियो आया हुआ है और वो डायरेक्टली यहाँ पर आ गया है बिना ट्रेन का चैप्टर देखें, ठीक है, तो देखो उसको बहुत सारी चीज़ें समझ में नहीं आएंगी। तो पहले आपको जो ट्रेन चैप्टर की जो वीडियोज़ हैं वो सारी की सारी देखनी ज़रूरी हैं। जब आप ट्रेन टॉपिक पूरा कवर कर लोगे फिर उसके बाद आपने टाइम एंड डिस्टेंस देखना है, ठीक है। तो टाइम एंड डिस्टेंस आपने पहले नहीं देखना, सबसे पहले आपने ट्रेन के टॉपिक्स देखने हैं, ट्रेन के आपने लेक्चर सारे देखने हैं। ट्रेन की वीडियोस कंप्लीट हो जाएंगी फिर उसके बाद आपने टाइम एंड डिस्टेंस के ऊपर आना है। क्योंकि देखो टाइम एंड डिस्टेंस और जो ट्रेन चैप्टर है ना, मैंने आपको बताया कि ये अलग चैप्टर नहीं है, दोनों के अंदर कंसेप्ट सारा वही यूज़ होना है। बस वहाँ पे ना ट्रेन के ऊपर क्वेश्चन ज़्यादा थे, यहाँ पर मैन के ऊपर, स्कूटर के ऊपर, इसे एरोप्लेन के ऊपर, इस तरह के क्वेश्चन आ जाएंगे। कंसेप्ट तो वही रहना ना भैया, ये थोड़ा ना बदल जाएगा। टाइम एंड डिस्टेंस में अगर मैं स्पीड के फॉर्मूले की बात करूँ तो speed is distance upon time, तो ये थोड़ा ना चेंज होगा। किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में चेंज करना, मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में चेंज करना, तो वो सब चीज़ें चेंज नहीं होंगी। जो रेशियो के कंसेप्ट हमने आगे सीखे वहीं से हम इस चैप्टर को स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो जो रेशियो वाला पार्ट आप वहाँ पर सीख के आए हो ट्रेन चैप्टर के अंदर, उसी पार्ट को हम यहाँ पर कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो पहले कुछ बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन हम बनाएंगे ताकि आप एक बार दोबारा से फ्लो में आ जाओ, ठीक है। देखिए क्या क्वेश्चन है, पर्सन वॉक। आप रेशियो वाला अगर आपको कंसेप्ट याद है ना, आप डायरेक्टली क्वेश्चन को बना लो, ठीक है। मुझे बनाने की जरूरत भी नहीं है, आप वीडियो को थोड़ा सा रोको, आप इस क्वेश्चन को बनाओ, आपका अपने आप आंसर बन जाएगा अगर आपको रेशियो वाला कंसेप्ट क्लियर हुआ है तब, ठीक है। A person walk four by five of his usual speed, अपनी स्पीड के फोर बाई फाइव से चल रहा है, ठीक है। यूजुअल स्पीड होती है आपकी नॉर्मल स्पीड, यूजुअल स्पीड मतलब ओरिजिनल स्पीड कह दो या फिर नॉर्मल स्पीड कह दो। तो एक यूजुअल स्पीड हो गई और एक आपके पास क्या हो गई, न्यू स्पीड हो गई, ठीक है। Person walk at four by five of usual speed, मतलब अगर मैं कहता हूँ यूजुअल स्पीड मेरी पाँच थी तो अब उसके वो फोर बाई फाइव मतलब कितने पे जा रहा है, चार पे जा रहा है, ठीक है। ये होगी आपकी स्पीड की रेशियो। ऊपर स्पीड नहीं लिखना, ऊपर सिर्फ यूजुअल लिखो और न्यू लिखो, ठीक है। यूजुअल का मतलब होता है ओरिजिनल, ठीक है। आप बस यहाँ पे लिखो ओरिजिनल जो था और नया जो था, ठीक है। ओरिजिनल स्पीड अगर यूजुअल स्पीड उसकी पाँच थी तो आज वो उसके फोर बाई फाइव पे, तो उसका फोर बाई फाइव करूँगा तो कितना आएगा, फोर आएगा। तो मतलब पहले वो पाँच से जाता था, आज वो चार से जाएगा। तो अगर स्पीड कम की जाती है तो टाइम ज़्यादा लगता है। हम जानते हैं भी स्पीड और टाइम में रिलेशन कौन सा होता है, इनवर्स। अगर स्पीड की रेशियो फाइव रेशियो फोर है तो इसका मतलब टाइम की रेशियो क्या बनेगी, टाइम की रेशियो आपके पास क्या बनेगी, फोर रेशियो फाइव। देखो अगर person walk four by five usual speed and reaches office twenty minutes late, आपने अपनी स्पीड को कम किया तो आप लेट पहुंचे, आप बीस मिनट लेट पहुंचे हो, आप रेशियो में कितना लेट पहुंच रहे हो। पहले आप चार रेशियो टाइम में पहुंच जाते थे, अब आपको पाँच रेशियो टाइम लग रहा है, तो आप रेशियो में वन रेशियो लेट हो, तो वन रेशियो कितना हो गया, ट्वेंटी मिनट्स।
हमसे क्या पूछा गया है? हमसे ये पूछा गया है find his original time to reach the office. Original time to reach the office चार रेशो, तो चार रेशो हमारे पास कितना हो गया? 80 मिनट्स। हाँ जी, तो बताइए अब क्या इसमें कुछ नया था क्या? नहीं ना, ये सारा वही कंसेप्ट है जो आपने ट्रेन चैप्टर में पढ़ा है, तो वही सारा का सारा हमने टाइम एंड डिस्टेंस के अंदर भी यूज़ करना है, ठीक है। और वही चीज़ें आपकी बोट एंड स्ट्रीम चैप्टर के अंदर भी यूज़ होंगी। वहाँ पे ये तो यूज़ होगा ही होगा, लेकिन पानी भी वहाँ पर आ जाता है, ठीक है। तो देखो person walk four by five of his usual speed, मतलब अगर वो पहले पाँच से जाता था, आज उसका फोर बाई फाइव मतलब चार से जा रहा है, स्पीड की रेशियो फाइव रेशियो फोर, तो टाइम की रेशियो उसकी इन्वर्स होगी फोर रेशियो फाइव। पहले से टाइम उसको ज़्यादा लग रहा है एक रेशियो, क्वेश्चन में आपको बता रखा है कि आज वो बीस मिनट लेट है, तो वन रेशियो ट्वेंटी मिनट्स, ओरिजिनल चार रेशियो कितना हो गया? एट्टी मिनट्स, ठीक है। चलिए, हाँ, यही कंसेप्ट यूज़ करते हुए आप इसको भी बना दीजिए भाई, यही वाला कंसेप्ट यूज़ करके आप इसको भी बना दो, ठीक है। वो कह रहा है with an average speed of forty five kilometre per hour a train reaches its destination on time. अगर वो पैंतालीस की स्पीड से जा रही है तो वो टाइम पे पहुंच जा रही है। If it goes with an average speed of thirty kilometre per hour, लेकिन अगर वो थर्टी की स्पीड से जाए तो वो क्या हो जाती है, पंद्रह मिनट लेट हो जाती है। वही वाली बात कर रहा है जो पिछले क्वेश्चन में बात हो रही थी, लेकिन इस बार आपसे पूछा गया find total journey, find total journey distance, ठीक है, मतलब टोटल आपको डिस्टेंस निकालना कितना है। तो देखो आपने लिखा स्पीड, स्पीड पहले थी फोर्टी फाइव और अब जो नई स्पीड है वो कितनी है, थर्टी है। अब अगर आप पैंतालीस की बजाय अगर आप तीस से जाओगे तो ऑब्वियस सी बात है टाइम आपको ज़्यादा लगेगा। तो टाइम की रेशियो आप जानते हो इसका इन्वर्स होता है, स्पीड और टाइम में उल्टा रिलेशन। तो टाइम आप लिखोगे कितना, थर्टी, और यहाँ पे कितना लिखोगे, फोर्टी फाइव। तो पंद्रह के टेबल से हम इसको काट देंगे तो टाइम की रेशियो हमने लिख ली भी टू रेशियो थ्री आ गई, ठीक है। तो टाइम उसको पहले से वो पंद्रह मिनट लेट हो रही है, रेशियो में कितना लेट हो रही है, वन रेशियो। तो वन रेशियो हमारे पास कितना हो गया, फिफ्टीन मिनट्स, ठीक है। अब आप जो आंसर है ना, आप आंसर इससे भी निकाल सकते हो, इससे भी निकाल सकते हो। यही कंसेप्ट ना हमने आगे भी क्वेश्चन में निकालना है, तो ध्यान से रखना। और ये मैं पहले भी सिखा चुका हूँ आपको एक बार, ठीक है। तो दोबारा समझो, स्पीड forty five thirty, time thirty forty five, तो टाइम की रेशियो टू रेशियो थ्री होगी। टाइम पहले से पंद्रह मिनट ज़्यादा लग रहा है, रेशियो में कितना ज़्यादा लग रहा है, वन रेशियो। तो वन रेशियो कितना हो गया, फिफ्टीन मिनट्स। तो मैं टू रेशियो से कर रहा हूँ, तो टू रेशियो हमारे पास कितना हो जाएगा, थर्टी मिनट्स। टू रेशियो कितना हो जाएगा, थर्टी मिनट्स, मतलब आधा घंटा इसको लगता है, ठीक है। तो आधे घंटे में ये पहुंच गई है। फाइंड टोटल डिस्टेंस, देखो डिस्टेंस क्या होता है, डिस्टेंस होता है स्पीड इनटू टाइम। अगर आपने ये वाला टाइम पीरियड लिया है टू रेशियो वाला, तो यही वाली आप स्पीड लोगे। तो स्पीड पैंतालीस है, टाइम लग रहा है तीस मिनट, मिनट को आठ में कन्वर्ट करना है डिवाइड बाय सिक्सटी, तो thirty by sixty one by two, two से डिवाइड करोगे तो साढ़े बाईस किलोमीटर, डिस्टेंस हो गया twenty two point five kilometre. Check कर लें भी नीचे तक आपको दिखाई दे रहा है कि नहीं।
हाँ जी, बिल्कुल दिखाई दे रहा है आपको, बिल्कुल साफ साफ यहाँ पे नज़र आ रहा है। हम्म, ठीक है, मैं एक बार दोबारा आपको बताता हूँ। देखो स्पीड हमारी 45 रेशियो 30, टाइम कितना हो जाएगा 30 रेशियो 45, 15 के टेबल से काट दिया 2 रेशियो 3। पहले से टाइम ज़्यादा लग रहा था, 15 मिनट पहले से लेट हो रही है, तो 1 रेशियो निकाले 15 मिनट्स, 2 रेशियो कितना हो जाएगा 30 मिनट्स। ठीक है, दो रेशियो हमने ये वाला, ये वाला दो रेशियो हमने फाइंड कर लिया 30 मिनट्स। अगर आप ये वाला टाइम ले रहे हो तो आपने स्पीड भी यही वाली लेनी है, अगर आप ये वाला टाइम पीरियड लोगे तो स्पीड फिर आपने ये वाली लेनी है। ठीक है, तो आप इससे भी बना के देख लो चाहे तो, 1 रेशियो 15 मिनट्स है, अगर मैं दूसरे वाले से बनाता, ठीक है, distance is equal to speed into time. आप यहाँ पे स्पीड लिखोगे 30 है, ठीक है, टाइम आपका 1 रेशियो 15 मिनट्स, 3 रेशियो कितना होगा 45 मिनट्स, 3 रेशियो होगा 45 मिनट्स, मिनट्स को आवर्स में कन्वर्ट करना डिवाइड बाय 60, यहाँ पे भी काटोगे पैंतालीस बटा दो फिर से आ गया तो 22.5 किलोमीटर। ठीक है, तो दोनों में से किसी का भी यूज़ करके हम बना सकते हैं। ठीक है, तो एक सिमिलर क्वेश्चन ऐसा ही आपको दे, अब आप लोग बना पाओगे, चलो बना के देखो, ये क्वेश्चन को ट्राई करो ज़रा, क्या बनाते हो, क्या कह रहे हो देखो यहाँ पे, Ramesh travels by bus from city A to city B at an speed of 44 kilometre per hour. Suresh travel by taxi from city A to city B same he distance at an average speed of 77 kilometre per hour. दोनों की स्पीड आपको बता दी गई। And takes 6 hour lesser than taken by Ramesh, और मतलब सुरेश को रमेश से क्या 6 घंटे कम लगते हैं। What is the distance in kilometre between the two cities? Same question है भाई, पिछले वाला बिल्कुल सेम क्वेश्चन है। ठीक है, देखो स्पीड रमेश है, सुरेश है, पहले कौन है लेकिन पहले रमेश है। रमेश की जो स्पीड है वो 44 है और सुरेश की जो स्पीड है वो कितनी है 77 है। ठीक है, स्पीड की रेशियो 44 77 है, तो टाइम की रेशियो क्या हो जाएगी, टाइम की रेशियो हो जाएगी 77 और 44। कुछ बच्चों के मन में ये भी आता होगा सर ऊपर आप ऊपर वाली वैल्यूज़ को कैंसिल क्यों नहीं करते। ठीक है बच्चे, ऊपर वाली वैल्यूज़ को कैंसिल इसलिए नहीं करता क्योंकि डिस्टेंस तो आपने, जब आपने डिस्टेंस निकालना है तो स्पीड आपको ओरिजिनली चाहिए होती है, आप गलती से रेशियो से ना मल्टीप्लाई कर दो उसको। जब आप यहाँ से रेशियो कंपैरिजन करते हो तो यहाँ से आप टाइम की एक्चुअल वैल्यू निकालते हो, तो एक्चुअल टाइम की वैल्यू को एक्चुअल स्पीड से मल्टीप्लाई करना है, रेशियो से मल्टीप्लाई मत कर देना। ठीक है, तो स्पीड इसकी एक्चुअल स्पीड 44 है, इसकी 77 ही है, तो टाइम आपने इन्वर्स किया तो टाइम की मैंने रेशियो बना ली कि सेवन रेशियो फोर है। हमें ये पता था कि जो है ना सुरेश को रमेश से 6 घंटे कम लग रहे हैं, इसको इसे 6 घंटे कम लग रहे हैं, रेशियो में कितना कम लग रहा है 3 रेशियो, 3 रेशियो की वैल्यू 6 आवर्स, 3 रेशियो की वैल्यू कितनी 6 आवर्स, वन रेशियो कितना हो जाएगा टू आवर्स। और मैंने आपको बताया आंसर आप दोनों में से किससे भी निकाल सकते हो, दोनों ने ही तो पूरी सिटी कवर की है, तो दोनों में से किसी का भी। अगर आप लिखते हो सेवन रेशियो, तो सेवन रेशियो कितना हुआ फोर्टीन आवर्स। आपने सेवन रेशियो की देखो वैल्यू निकाली ना यहाँ पे फोर्टीन आवर्स है, ये इसकी एक्चुअल वैल्यू, एक्चुअल टाइम है इसका, ये इसकी एक्चुअल क्या है, स्पीड है। तो डिस्टेंस क्या होता है आपका, स्पीड इनटू टाइम। कि भाई जो रमेश है, जो रमेश है वो 44 की स्पीड से जाता है और वो 14 घंटे में सिटी को कवर कर लेता है, तो इसका जो डिस्टेंस है वो कितना हो गया 616 किलोमीटर। ठीक है, तो 616 किलोमीटर। आपका मन करता है रमेश से नहीं फाइंड करना, सुरेश से फाइंड करना है, तो हम सुरेश से भी फाइंड कर लेंगे कि वन रेशियो का टू आवर्स है तो फोर रेशियो कितना होगा एट आवर्स। सुरेश को आठ घंटे लगते हैं और वो 77 की स्पीड से जाता है, तो आपको हो गया सेवेंटी सेवन इंटू एट, तो ये भी कितना हो गया 616 किलोमीटर। ठीक है, आप समझ पाए? तो पिछला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन देखो, बस नाम चेंज होते हैं, वहाँ पे ट्रेन आ गया, यहाँ पे रमेश सुरेश आ गया। कंसेप्ट देखो आप, कंसेप्ट आपका वही है कि ये जा रहा था स्पीड 44 से, ये जा रहा है स्पीड 77 से, टाइम उसका इन्वर्स हमने लिखा 77 44 कैंसिल कर दिया सेवन रेशियो फोर। यहाँ से हम एक्चुअल टाइम उनका निकालते हैं भी एक्चुअल टाइम कितना लग रहा है। ठीक है, देखो ये इससे छः घंटे कम ले रहा था, रेशियो में कितना कम ले रहा है तीन, तो three ratio six hours, one ratio two hours, one ratio two hours आया तो मैंने बताया आंसर इस रेशियो से भी आएगा, इससे भी आएगा। तो वन रेशियो टू आवर्स तो सेवन रेशियो कितना फोर्टीन आवर्स, फोर्टीन आवर्स ये टाइम लेता है कितनी स्पीड से फोर्टी फोर, फोर्टी फोर की स्पीड से चौदह घंटे लगा रहे हैं तो कितना हो गया छः सौ सोलह किलोमीटर। ठीक है, चलिए हाँ, अब इसमें थोड़ा सा ट्विस्ट है, है ना। काम जो काम अभी तक आप करते आ रहे हो ना, टोटल डिस्टेंस निकालने वाला काम, तो टोटल डिस्टेंस तो आपको निकालना है, लेकिन फिर लास्ट में क्वेश्चन में छोटा सा एक ट्विस्ट है, उसको आपको समझना है। ये अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है। क्या कह रहा है देखो, if a man cycles at ten kilometre per hour, man की स्पीड पहले स्पीड आपको बताएगी भी वो दस की स्पीड से जा रहा था। Then he arrives at a certain place at one P M, तो वो एक बजे पहुंच जाता था, वो एक बजे पहुंच जाता था। If he cycles at fifteen kilometre per hour, अगर वो साइकिलिंग करता है पंद्रह किलोमीटर पर आवर से, अगर वो साइकिलिंग करता है पंद्रह किलोमीटर पर आवर से, he will arrive at the same place at eleven A M, तो वो ग्यारह बजे पहुंच जाएगा। तो वो कितने बजे पहुंच जाएगा, ग्यारह बजे। देखो सिंपल सी बात है, आप दस की स्पीड से जा रहे हो तो दोपहर में एक बजे पहुंच रहे हो, अगर आप पंद्रह की स्पीड से स्पीड बढ़ा दी तो आप जल्दी पहुंच गए, दो घंटा पहले पहुंच गए, कितने बजे पहुंच गए, ग्यारह बजे पहुंच गए।
तो स्पीड की रेशियो टेन रेशियो फिफ्टीन, तो टाइम की रेशियो आप लोग जान चुके हो, स्पीड और टाइम में होता है उल्टा रिश्ता, इन्वर्स रिलेशन। तो पंद्रह यहाँ पर आएगा, दस यहाँ पर आएगा और हम कैंसिल करेंगे तो कैंसिल करके हम रेशियो बना लें कितनी, थ्री रेशियो टू, ठीक है। हमारा जो टाइम में गैप है, हमारा टाइम में गैप है दो घंटे का। हमारा टाइम में गैप कितने का है, दो घंटे का है। हमारी रेशियो में गैप कितने का है, वन रेशियो का है। तो वन रेशियो की वैल्यू टू आवर्स। तो मैं आपको बता चुका हूँ डिस्टेंस आप दोनों में से किससे भी निकाल लो, वन रेशियो टू आवर्स है तो थ्री रेशियो कितना होगा, थ्री रेशियो कितना होगा, सिक्स आवर्स। आपने इसका टाइम निकाल लिया तो डिस्टेंस हमारा स्पीड इंटू टाइम, मतलब ये दस की स्पीड से जाता है और छः घंटे में कवर कर लेता है, तो डिस्टेंस कितना हुआ, सिक्सटी किलोमीटर। तो पहले आपने डिस्टेंस फाइंड कर लिया सिक्सटी किलोमीटर है, लेकिन इस बार क्वेश्चन में मुझे डिस्टेंस नहीं निकालना था, तो डिस्टेंस के बाद क्या काम करना है वो देखो। At what speed must he cycle to get there at twelve P M, मतलब वो कितनी तेज़ साइकिल चलाए कि वो बारह बजे ही पहुंच जाए, ठीक है। अब देखो अगर आप इसके अकॉर्डिंग देखते हो, यहाँ पे जो जा रहा था थ्री रेशियो सिक्स आवर्स, मतलब इसको ना पहले छः घंटे लगते थे। मान लेते हैं, एक एग्जांपल बना लेते हैं, आप सुबह सात बजे अपने घर से चलते थे, कितने बजे, सात बजे। सुबह सात बजे आप अपने घर से चलते थे और हमने यहाँ पर ये निकाला कि आप छः घंटे, छः घंटे बाद पहुँचते हो, है ना। सात में छः घंटे ऐड करो, सात पाँच बारह और ये एक बजे, ठीक है, वन पी एम पर पहुँच रहे थे ना आप यहाँ पे। जब आप सुबह सात बजे, हमने माना भी अगर सुबह सात बजे आप चलते हो तो छः घंटे में आप पहुँचते हो, तो मतलब दोपहर में एक बजे आप पहुँचते थे। लेकिन वो कह रहा है कि आज आपको एक बजे नहीं पहुँचना, आज आपको कितने बजे पहुँचना है, बारह बजे। इसका मतलब आपको एक घंटा पहले पहुँचना है। तो जो सफ़र आप पहले छः घंटे में कवर करते थे, कितना कवर करते थे, साठ किलोमीटर। तो साठ किलोमीटर छः घंटे में जब करते सिक्सटी अपॉन सिक्स, तो टेन किलोमीटर पर आवर स्पीड थी ना आपकी, ठीक है, ये तो था आपका। लेकिन अब वही छः घंटे वाला सफ़र आज आपको देखो पहले एक बजे पहुँचे थे, आज बारह बजे पहुँचना है, मतलब एक घंटा पहले पहुँचना है, तो वो आपको साठ किलोमीटर अब आपको कवर करना है पाँच घंटे में, तो आपकी स्पीड क्या होगी, साठ किलोमीटर कवर करना है पाँच घंटे में, तो आपकी स्पीड क्या होगी, ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो ट्वेल्व हमारा आंसर। समझ आया? नहीं आया होगा, है ना। मैं जानता हूँ भी ये वाला लास्ट वाला जो पॉइंट है ये आपको समझ में नहीं आया, डिस्टेंस डिस्टेंस तो निकालना आ गया, लेकिन लास्ट वाला पॉइंट आपको समझ नहीं आया, ठीक है। तो मैं दोबारा बता देता हूँ, घबराने की क्या जरूरत है, ठीक है, हम यही हैं। देखो पहले स्पीड थी टेन किलोमीटर पर आवर, जब वो दस की स्पीड से जा रहा था तो वो दोपहर में एक बजे पहुँच रहा था।
जब वो पंद्रह की स्पीड से जा रहा है तो वो क्या है ना, ग्यारह बजे ही पहुँच जा रहा है, मतलब दो घंटे का गैप पड़ रहा है। तो टाइम हमने इन्वर्स कर दिया fifteen ratio ten, three ratio two. Time के रेशियो में गैप है वन रेशियो का, तो वन रेशियो टू आवर्स हमने थ्री रेशियो निकाल लिया सिक्स आवर्स, दस किलोमीटर छः घंटे में, मतलब डिस्टेंस हो गया साठ किलोमीटर, ठीक है। मान लो कि आप अपने इंस्टीट्यूट से घर जाते थे, इंस्टीट्यूट से घर आपका, सॉरी पहले घर से इंस्टीट्यूट आओगे ना, घर से इंस्टीट्यूट आपका कितना, साठ किलोमीटर, घर से इंस्टीट्यूट आते हो साठ किलोमीटर, ठीक है। तो आपको सुबह सात बजे चलना पड़ता है, सुबह सात बजे चलते हो आप और छः घंटे बाद पहुंचते हो, तो सात बजे चलते हो छः घंटे बाद पहुंचते हो, मतलब एक बजे हम पहुंच रहे हैं, ठीक है। तो एक बजे पहुंचने में मतलब आपको छः घंटे लग जाते थे। आज हमने क्लास बारह बजे ही रख दी, आज हमने क्लास कितने बजे रख दी, बारह बजे। तो जब आप एक बजे पहुँचते तो मतलब छः घंटे लगते थे, लेकिन आज आपको बारह बजे पहुँचना पड़ेगा, तो इसका मतलब आपको पाँच घंटे में सफ़र तय करना है, तो आपको स्पीड को बढ़ाना पड़ेगा। तो वही साठ किलोमीटर आज आपको पाँच घंटे में ट्रैवल करना है, तो स्पीड आपकी कितनी है, ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर, ठीक है। अब पॉइंट क्लियर हुआ, उम्मीद है क्लियर हो गया होगा, है ना। चलो ये बनाओ भाई, ये वाला भी क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम के अंदर आ चुका है, ठीक है, इसको बनाओ। कंसेप्ट वही है, बिल्कुल कुछ नहीं बदला इसके अंदर भी। If a student walk from his house to school at 5 kilometer per hour, he is late by 30 minutes. मतलब पाँच की स्पीड से जाता है तो वो तीस मिनट से लेट हो जाता है। However if he walks at six kilometre, अगर वो छः की स्पीड से जाता है तो वो सिर्फ पाँच ही मिनट लेट होता है। Find the distance of his school from his house, ठीक है, डिस्टेंस निकालना है उसका स्कूल का उसके हाउस से, ठीक है। चलिए देखिए भी, यहाँ समझो इसको। अगर वो पाँच की स्पीड से जाता है तो वो थर्टी मिनट से लेट होता है, ठीक है। पाँच की स्पीड से जाता है तो वो थर्टी मिनट से क्या हो जाता है, लेट, ठीक है। लेकिन अगर वो छः की स्पीड से जाता है, अगर वो छः की स्पीड से जाता है तो सिर्फ पाँच मिनट ही लेट होता है। अगर वो छः की स्पीड से जाता है तो सिर्फ क्या होता है, पाँच मिनट लेट होता है। Find the distance of school from distance निकालना बस उतना ही पूछा गया हमसे। स्पीड की रेशियो फाइव रेशियो सिक्स है तो टाइम की रेशियो क्या बनेगी, सिक्स रेशियो फाइव। स्पीड की रेशियो पाँच रेशियो छः है तो टाइम की रेशियो छः रेशियो फाइव। यहाँ पर टाइम में गैप कितने का पड़ा, जब वो पाँच की स्पीड से जाता तो वो तीस मिनट लेट है, जब वो छः की स्पीड से जा रहा है तो सिर्फ वो पाँच मिनट ही लेट है, तो टाइम में गैप हुआ पच्चीस मिनट का। हमारी टाइम की रेशियो में गैप कितने का हुआ, तो टाइम की रेशियो में गैप हुआ वन रेशियो का, तो वन रेशियो की value 25 minutes. One ratio कितना हो जाएगा? 25 मिनट्स, ठीक है। और मैंने बताया डिस्टेंस तो आप दोनों में से किसे भी निकाल सकते हो। मैं छः रेशियो निकाल लेता हूँ। One ratio twenty five minutes है तो छः रेशियो कितना होगा? छः रेशियो कितना होगा? 150 मिनट्स। 150 मिनट्स का मतलब होता है ढाई घंटे। 150 मिनट्स का मतलब कितना होता है? 2.5 आवर्स। 60 plus sixty two hours plus thirty, one fifty हो गया ना, तो ढाई घंटे। तो 150 मिनट्स का मतलब हो गया ढाई घंटे। तो ये जो बच्चा है, ये जो स्टूडेंट है, ये ढाई घंटे चला है, ये ढाई घंटे चला है। कितनी स्पीड से चला है? पाँच की स्पीड से। तो डिस्टेंस कितना हो गया? Five into two point five, तो साढ़े बारह किलोमीटर। तो डिस्टेंस कितना हो गया? साढ़े बारह किलोमीटर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप लोगों ने एग्जाम में काफ़ी बार देखा भी होगा, भी इस तरीके का क्वेश्चन आता है। तो पहले वो जा रहा था पाँच की स्पीड से, तो वो तीस मिनट लेट हो रहा था। अब वो जा रहा है छः की स्पीड से, तो वो सिर्फ पाँच ही मिनट लेट हो रहा है। तो स्पीड की रेशियो अगर फाइव रेशियो सिक्स है तो टाइम की रेशियो उसकी इन्वर्स बनेगी सिक्स रेशियो फाइव। तो टाइम की रेशियो में गैप है वन रेशियो का, और इन दोनों के टाइम में गैप कितने का बना? पच्चीस मिनट का। तो one ratio twenty five minutes है, तो छः रेशियो हमने निकाल लिया, कितना हो जाएगा? One fifty minutes. One fifty minutes का मतलब ढाई घंटे। तो स्टूडेंट पाँच की स्पीड से ढाई घंटे चला, तो डिस्टेंस कितना हो गया? साढ़े बारह किलोमीटर, ठीक है। तो ये रेशियो वाला कंसेप्ट आपको समझ में आया भी कैसे हम कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, अब इसी क्वेश्चन में ना एक चीज़ वो ऐसे भी डालते हैं, आप मुझे बताना ज़रा। हम्म, ये तो उतार लिया होगा है ना, ये तो पूरा कर लिया, मैं इसको हटाता हूँ एक बारी। चलो यहाँ पे ना ऐसे लिखा होगा आपसे, ऐसे लिखा होगा कि जब वो पाँच की स्पीड से जा रहा है, जब वो पाँच की स्पीड से जा रहा है तो वो ट्वेंटी मिनट्स लेट है, ठीक है। जब वो पाँच की स्पीड से जा रहा है तो वो ट्वेंटी मिनट्स लेट है। जब वो छः की स्पीड से जा रहा है, तो जब वो छः की स्पीड से जा रहा है तो वो टेन मिनट्स क्या है, अर्ली है, ठीक है। जब वो पाँच की स्पीड से जाता है तो वो बीस मिनट लेट पहुंचता है, जब वो छः की स्पीड से जाता है तो वो दस मिनट अर्ली ही पहुँच जाता है, ठीक है। तो टाइम की रेशियो में हमारा गैप कितने का हुआ? वन रेशियो का। आप मुझे बताओ टाइम में गैप कितने का हुआ? टाइम में गैप कितने का है? हम्म, अब बहुत सारे बच्चों के मन में आ रहा है सर टाइम में गैप है ट्वेंटी माइनस टेन, टेन का, लेकिन अगर टेन का ही गैप होता तो ये बताओ मैं पूछता क्यों, है ना। ये भी तो सोचा करो ना, यहाँ भी तो लॉजिक लगाना है। देखो यहाँ पे अब जैसे मान लो कि अगर सुबह नौ बजे की क्लास है, सुबह नौ बजे की क्लास है, एक बच्चा बीस मिनट लेट आया तो मतलब वो नौ बजकर बीस मिनट पर पहुंचा होगा। एक बच्चा दस मिनट अर्ली आ गया तो नौ बजे से दस मिनट पहले आठ बज के पचास मिनट पे, तो दोनों बच्चों में जो गैप है ना वो ट्वेंटी प्लस टेन थर्टी का गैप हो गया। दोनों बच्चों में जो गैप हो जाएगा ना वो कितने का हो जाएगा, थर्टी मिनट्स का गैप हो जाएगा।
बात समझ रहे हो? ठीक है, तो एक बच्चा जब पाँच की स्पीड से चला तो वो बीस मिनट लेट पहुंचा, और अगर वो छः की स्पीड से चला तो वो दस मिनट अर्ली पहुंच गया। ठीक है, तो दोनों में जो गैप है वो आपका थर्टी मिनट्स का। तो वन रेशियो कंपेयर करना थर्टी मिनट्स से, तो छः रेशियो हमने निकालना था। अगर आपने निकालना होता, मान लो क्वेश्चन में होता, तो छः रेशियो आप लोग निकाल लेते, कितना आया था? एक सौ अस्सी मिनट। एक सौ अस्सी मिनट का मतलब कितने घंटे? तीन घंटे। एक सौ अस्सी मिनट का मतलब तीन घंटे। और आप डिस्टेंस निकाल लेते स्पीड इंटू टाइम, स्पीड पाँच, तो पाँच इंटू तीन पंद्रह। अब कंफ्यूज मत कर देना इसका आंसर उसके साथ, ठीक है, ये सिर्फ इसी के लिए बनाया मैंने कि अगर पाँच की स्पीड से जाता है तो बीस मिनट लेट है, छः की स्पीड से जाता है तो दस मिनट अर्ली पहुंच जाता है। आप अलग से नोट कर लेना, ठीक है। तो टाइम की रेशियो में क्या वन रेशियो का है, इनके टाइम में गैप बना तीस मिनट का, तो वन रेशियो थर्टी मिनट, तो छः रेशियो कितना होगा वन एट्टी मिनट्स। तो वन एट्टी मिनट्स का मतलब तीन घंटे, तो पाँच की स्पीड से तीन घंटे, तो डिस्टेंस आता है यहाँ पर बारह पंद्रह किलोमीटर, ठीक है। आप ऐसे भी लिख सकते हो कि जब अगर अर्ली अर्ली होता है, दोनों में अर्ली अर्ली, तो आपने माइनस करना है। अगर दोनों में लेट लेट है तो भी माइनस करना है। लेकिन अगर एक में अर्ली है और एक में लेट है तो उस केस में दोनों वैल्यूज़ क्या हो जाती हैं, प्लस, ठीक है। एक में लेट है एक में अर्ली है तो दोनों वैल्यूज़ क्या हो जाती हैं, प्लस। अर्ली अर्ली में माइनस, लेट लेट में माइनस, अर्ली लेट में क्या होगा, प्लस होगा, ठीक है। चलिए अभी यहाँ पे इसी पे एक आपको एक पॉइंट और भी सिखाना है पूरा, ठीक है, ये आप लोगों ने सीख लिया होगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम एक चीज़ सीखने वाले हैं जिसको हम अगले क्वेश्चंस में अप्लाई करेंगे। हाँ बिल्कुल अगले क्वेश्चन में अप्लाई करेंगे, तो यहीं पर फिर हमने वो चीज़ सीख कर जानी है, ठीक है। वो चीज़ देखो क्या है, काम भी आएगी आगे हमें दो क्वेश्चंस में। T one minus T two is equal to T one minus T two, ठीक है, लिख सकते हैं बिल्कुल इसको हम। Time one minus time two equal to में क्या लिखा, time one minus time two, same ही चीज़ तो लिखी है, तो लिख सकते हैं। टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, टाइम का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड वन, और यहाँ पे आप लिखोगे distance upon speed two, distance upon speed one, distance upon speed two, और इसको एज इट इज़ रहने दो, इसको T one minus T two ही रहने दो, ठीक है। तो यहाँ पे आप नीचे एलसीएम लोगे, नीचे आप एलसीएम लोगे S one into S two, ठीक है, नीचे हमने एलसीएम लिया S one into S two, तो एस वन से हमारा एस वन चला जाएगा, तो आपके पास आया D into S two, S two से आपका एस टू चला जाएगा तो आपके पास आया डी इंटू एस वन, और इधर आपके पास क्या है T one minus T two है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे हम डी कॉमन लेंगे, यहाँ पे हम डी कॉमन लेंगे तो अंदर आपके पास यहाँ पर आ S two minus S one, ठीक है, नीचे आपके पास है S one into S two, और इधर आपके पास है T one minus T two, ठीक है। अब जैसे क्वेश्चन में हमसे डिस्टेंस पूछा जा रहा था, है ना, डिस्टेंस पूछा जा रहा था, तो मुझे डिस्टेंस की वैल्यू निकालनी है, बाकी सबको मैं उधर ले जाता हूँ, ठीक है। मुझे डिस्टेंस का पार्ट निकालना है, बाकी सबको मैं उधर लेके जा रहा हूँ। तो S one into S two, देखो ये वाला पार्ट मेरा वहाँ पे ऊपर चला गया, S one into S two, ये वाला पार्ट नीचे आएगा, S two minus S one, और जो मल्टीप्लाई में था हमारे पास T one minus T two हमारे पास ये मल्टीप्लाई में था, T one minus T two, ठीक है। लिखने में आप इसको ऐसे लिखो भी distance is equal to speed का मल्टीप्लाई, स्पीड का मल्टीप्लाई नीचे डिफरेंस ऑफ स्पीड और यहाँ पे इनटू में डिफरेंस ऑफ टाइम, ठीक है। देखो ये अगर नॉर्मल क्वेश्चन आ रहा है, इस तरीके से आ रहा है, पीछे वाले क्वेश्चन जैसे आ रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है जो हमने अभी सीखा है हम उसी को फॉलो करेंगे, ठीक है। लेकिन अभी अगला कुछ क्वेश्चन, क्वेश्चन आने वाला है जहाँ पे हमें इसकी जरूरत पड़ने वाली है, तो इसलिए मैं आपको सिखा रहा हूँ ये, ठीक है। तो यहाँ से जो हमने एक रिजल्ट जो लेकर जाना है ना, वो ये डिस्टेंस का रिजल्ट लेकर जाना है कि अगर आपके पास दो स्पीड है S one into S two, तो हम नीचे लिखते हैं डिफरेंस ऑफ स्पीड और यहाँ पे क्या लिखते हैं डिफरेंस ऑफ टाइम, ठीक है। जैसे देखो मैं आपको लिख के बताता हूँ, इस क्वेश्चन में देखो पहली स्पीड थी पाँच और दूसरी स्पीड कितनी थी छः। पहली स्पीड थी पाँच और दूसरी स्पीड कितनी थी छः। डिफरेंस ऑफ स्पीड, स्पीड में डिफरेंस कितने का था, पाँच और छः में डिफरेंस कितने का हुआ, वन का, ठीक है। और डिफरेंस ऑफ टाइम, टाइम में डिफरेंस कितने का पड़ रहा है हमारा, तीस मिनट का, थर्टी मिनट्स का, तो थर्टी बाय सिक्सटी, तो दो आपके पास यहाँ से आ गया, ठीक है। सॉरी थर्टी मिनट्स का नहीं था, थर्टी और फाइव ट्वेंटी फाइव मिनट्स का था, है ना। डिफरेंस ऑफ टाइम जो हमारे पास था तीस नहीं था, वो तो दूसरे वाले क्वेश्चन में था ना जो मैंने एग्जांपल बनाया था। यहाँ पे तो वो पहले तीस मिनट से लेट है, पाँच मिनट से लेट है, तो जो गैप है वो ट्वेंटी फाइव मिनट्स का है, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव बाय सिक्सटी, तो छः से काट दिया दस, पाँच से काट दिया दो, तो पच्चीस बटा दो कितना आ गया, साढ़े बारह किलोमीटर डिस्टेंस। हाँ जी, समझ पाए। हमने ये डिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला सीखा है कि अगर आपके पास दो स्पीड मेंशन है, एक स्पीड आपको बता रखी है पाँच है, आपको दूसरी स्पीड बता रखी है छः है, तो स्पीड में जो डिफरेंस है पाँच और छः में डिफरेंस कितने का हुआ वन का, और उसकी वजह से टाइम में गैप कितने का पड़ा, तो टाइम में गैप पड़ा पच्चीस मिनट का, तो पच्चीस अपॉन सिक्सटी आवर्स में कन्वर्ट करने के लिए तो कैंसिल कर दिया तो डिस्टेंस डायरेक्टली आ जाएगा साढ़े बारह किलोमीटर, ठीक है। अब इस क्वेश्चन के लिए मुझे इस फॉर्मूले की जरूरत नहीं थी, लेकिन मुझे इसकी जरूरत कब पड़ेगी, इसकी ज़रूरत मुझे कब पड़ेगी हमें वो देखना है, ठीक है। ठीक है, अभी बता रहे हैं बस आपको। क्वेश्चन में ना जब अगर आपको पहली स्पीड भी मेंशन नहीं है, दूसरी स्पीड भी मेंशन नहीं है, यहाँ तो आपको दोनों स्पीड मेंशन थी ना, पहली स्पीड पाँच दे रखी थी, दूसरी स्पीड छः भी बता रखे थे। अब अगला जो क्वेश्चन आएगा वहाँ पे आपको ये स्पीड मेंशन नहीं होंगी, वहाँ पे वो आपको ये कहेगा कि अगर वो अपनी ओरिजिनल स्पीड की बजाय किसी और स्पीड से जाता, या फिर वो कहेगा कि अपनी ओरिजिनल स्पीड की बजाय वो चार ज़्यादा से जाए, ठीक है। मैं ऐसे लिखूँ जैसे अगर S one speed, original speed पता नहीं है, हमने मान लिया एक्स है, अगर वो अपनी ओरिजिनल स्पीड की बजाय चार स्पीड ज़्यादा से जाए, मतलब कितने से जाए, एक्स प्लस फोर से जाए, अपनी ओरिजिनल स्पीड की बजाय चार ज़्यादा से जाएगा। देखो स्पीड बढ़ाएंगे तो टाइम क्या लगेगा, कम, तो वो कहेगा उसको दस मिनट कम लगते हैं, ठीक है। तो आप लिखोगे देखो स्पीड में गैप कितने का है, चार का, और टाइम में जो गैप है वो कितने का बताया, दस मिनट का। मिनट्स को आठ में करो डिवाइड बाय सिक्सटी। हमने डिस्टेंस का फॉर्मूला लिखा, दो कंडीशन देता है आपको। ये तो पहली कंडीशन हुई कि अपनी ओरिजिनल स्पीड के बजाय अगर वो चार ज़्यादा से जाता है तो स्पीड में गैप कितने का हुआ, चार का, तो स्पीड बढ़ाई तो उसको दस मिनट क्या लगे, कम। ऐसी एक कंडीशन देगा कि अगर वो अपनी ओरिजिनल स्पीड की बजाय वो क्या करेगा, दो कम से जाएगा, मतलब कितने से, एक्स माइनस टू से, तो स्पीड में गैप कितने का हुआ, टू का, तो उसको पाँच मिनट ज़्यादा लगते हैं, तो पाँच मिनट को आठ में करो डिवाइड बाय सिक्सटी। समझ रहे हो। यहाँ पर हम क्या कर लेंगे, दोनों डिस्टेंस की इक्वेशन को हम इक्वेट कर लेंगे, क्योंकि ना मेरे पास पहली स्पीड है ना मेरे पास दूसरी स्पीड है, ना ही ओरिजिनल स्पीड है। बस आपको ये बताता है कि अपनी स्पीड की बजाय वो किसी और ज़्यादा स्पीड से जाए, ठीक है, अपनी एक्स स्पीड के जाए एक्स प्लस फोर से जाए, तो स्पीड में गैप कितना का हो, चार का, तो टाइम जो गैप लगता है उसको कितने का हो गया, दस मिनट का, ठीक है। और अपनी स्पीड के बजाय अगर वो दो कम से जाता है तो उसको पाँच मिनट क्या लगते हैं, ज़्यादा। तो यहाँ पे आप लोग क्या करोगे भाई, सिक्सटी से सिक्सटी उड़ा दोगे, है ना, एक्स से एक्स उड़ा दोगे, उसके बाद हम सॉल्व कर लेंगे, हमारे पास एक्स की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो जो भी हमारे पास एक्स की वैल्यू आएगी ना, तो वो हमारी क्या होगी, ओरिजिनल स्पीड होगी, वो हमारी क्या होगी, ओरिजिनल स्पीड, ठीक है। उस ओरिजिनल स्पीड को आप चाहे यहाँ पुट करो चाहे यहाँ पुट करो, तब डिस्टेंस आएगा, क्योंकि ये हमने डिस्टेंस का ही फॉर्मूला तो लिखा है, ठीक है। तो जब हम एक्स निकालेंगे तो ओरिजिनल स्पीड आएगी, ओरिजिनल स्पीड को आप यहाँ पर पुट कर दोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, डिस्टेंस आ जाएगा, ठीक है। देखते हैं अभी क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन को देख के फिर आपको चीज़ें क्लियर होंगी, ठीक है। पढ़ो भी, सबसे पहले इसको पढ़ो। और अभी इसी टाइप का क्वेश्चन कुछ टाइम पहले एग्जाम में आया भी था, इसलिए आपको ये समझना ज़रूरी है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ रहे हैं ऐसा। देखो, a man cover a certain distance of scooter, had he moved three kilometre per hour faster, अगर वो तीन किलोमीटर पर आवर, ठीक है, डाल लो एच आर, कोई बात नहीं, अगर वो तीन किलोमीटर पर आवर फास्टर जाता है, he would have taken forty minutes लगे, उसको चालीस मिनट कम लगते हैं। इफ फिर second condition, if he had move two kilometre per hour slower, अगर वो दो किलोमीटर स्लो जाता, he would have taken forty minutes more, तो उसको चालीस मिनट ज़्यादा लगते हैं। फाइंड द डिस्टेंस, डिस्टेंस मुझे निकालना है। तो अभी जो मैंने आपको सिखाया, डिस्टेंस निकालना है आपको, distance is S one into S two, speed का मल्टीप्लाई, नीचे डिफरेंस ऑफ स्पीड, नीचे difference of speed into difference of time, into difference of time, ठीक है। देखो अब पहले सबसे पहले एक लाइन बनानी है, had he move three kilometre per hour faster, मतलब अगर वो अपनी स्पीड एक्स की बजाय, अपनी स्पीड एक्स की बजाय एक्स प्लस तीन से जाता, ठीक है, मतलब देखो स्पीड में गैप कितने का हुआ, तीन का। अपनी स्पीड की बजाय वो अगर तीन ज़्यादा से जाता तो उसको चालीस मिनट कम लगते हैं, चालीस मिनट कम लगते हैं, मिनट्स को आठ में कम डिवाइड बाय सिक्सटी।
ये फर्स्ट लाइन के लिए बन गया। दूसरी लाइन के लिए if you had move two kilometre per hour slower, मतलब अपनी एक्स की स्पीड बजाय अगर वो दो कम से जाता तो स्पीड में गैप दो का हो गया, तो उसको चालीस मिनट क्या लग रहे हैं, तो उसको चालीस मिनट ज़्यादा लग रहे हैं, इसको भी कन्वर्ट कर लिया। तो ये दोनों ही डिस्टेंस तो हैं, तो दोनों डिस्टेंस को हमने आपस में क्या कर लेना, इक्वेट। दोनों डिस्टेंस को हम आपस में क्या करेंगे, इक्वेट। तो देखो यहाँ पे फोर्टी बाई सिक्सटी से फोर्टी बाई सिक्सटी भी चला गया, एक्स से हमारा एक्स भी चला गया, टू से इधर मल्टीप्लाई करो two x plus six, three से उधर मल्टीप्लाई करो, थ्री वहाँ मल्टीप्लाई होगा ना, three x minus six, minus six इधर आके प्लस सिक्स और उधर जाके माइनस, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर। तो अगर आपसे किसी ने स्कूटर की ओरिजिनल स्पीड, भैया स्कूटर लम्ब्रेटा कितनी स्पीड पे भाग रहा है, तो आप कहते हैं भैया स्पीड कितनी है, ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर है, बारह किलोमीटर पर आवर स्पीड है उसकी, ठीक है। लेकिन हमें तो निकालना था डिस्टेंस, हमें तो स्पीड नहीं चाहिए, हमसे पूछा गया डिस्टेंस। तो डिस्टेंस के लिए आप चाहे यहाँ पर पुट कर लो, चाहे यहाँ पर पुट कर लो, दोनों में से आप कहीं भी पुट कर सकते हो, ठीक है। तो ट्वेल्व जब मैं यहाँ पर पुट करूँगा, देखो यहाँ पुट करना है twelve, twelve into twelve plus three कितना हो गया, फिफ्टीन, अपॉन में हमारे पास कितना आ गया थ्री, और मिनट्स को फोर्टी मिनट्स को आवर्स में डिवाइड बाय सिक्सटी, ठीक है जी। जीरो से जीरो काट दिया, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, तीन से काटेंगे पाँच और तीन से काटेंगे चार, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी इंटू टू, तो चालीस किलोमीटर। हाँ जी, क्या इस कंसेप्ट को समझ पाए? ठीक है, इस क्वेश्चन को करने का यही आसान तरीका है, आप लोगों ने इस चीज़ को ध्यान में रखना है, ठीक है। अदरवाइज फिर हमें वो पूरी इक्वेशन हमें बनानी पड़ेगी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, दो इक्वेशंस बनेगी और फिर उसके बाद जाके क्वेश्चन सॉल्व होगा, ठीक है। तो मैं आपको एक बार दोबारा समझा देता हूँ। देखो, हमने ये डिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला सीखा है कि जब आपको दो स्पीड के बारे में बता रखा हो कि अगर वो इतनी स्पीड के बजाय इतने से जाता है, ठीक है, तो नीचे हमारे पास स्पीड का गैप आ जाता है, डिफरेंस स्पीड, और यहाँ पर क्या आता है, डिफरेंस ऑफ टाइम, ठीक है। तो उसने कहा कि had he moved three kilometre per hour faster, उसका मतलब हुआ कि अगर वो एक्स की बजाय एक्स प्लस थ्री से जाए तो स्पीड में गैप कितने का हो, थ्री का, तो उससे होगा क्या, चालीस मिनट कम लगेंगे, तो चालीस मिनट और आवर्स में डिवाइड बाय सिक्सटी। एक दूसरी condition, if you had move two kilometre per hour slower, अगर वो दो कम से जाए, मतलब एक्स की बजाय एक्स माइनस टू से जाए, तो स्पीड में गैप कितने का हुआ, टू का, तो उसको चालीस मिनट क्या लगेंगे ज़्यादा, तो forty upon sixty, forty by sixty से फोर्टी बाई सिक्सटी कट गया, एक्स से एक्स हमारा कट गया, टू से मल्टीप्लाई किया टू एक्स प्लस सिक्स हो गया, थ्री से मल्टीप्लाई किया थ्री एक्स माइनस सिक्स हो गया, माइनस सिक्स जाके प्लस सिक्स बारह, और ये उधर जाके माइनस, तो एक्स की वैल्यू ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर। ये ओरिजिनल स्पीड आई है, ये आपके पास एक्स आया है। इसको चाहे तो आप यहाँ पुट कर लो, यहाँ पुट कर लो, दोनों जगह से आपको डिस्टेंस सेम ही मिलने वाला है। तो बारह को मैंने यहाँ पे डाला, ये twelve, twelve plus three fifteen, नीचे थ्री है, into forty upon sixty as it is, तो डिस्टेंस निकाल लिया हमने, कितना आ गया, चालीस किलोमीटर, ठीक है। ऐसा ही एक क्वेश्चन आपने और बनाना है, लेकिन इसमें एक आधा वर्ड कुछ एक्स्ट्रा लिखा हुआ है, उसका आपने ध्यान रखना है।
देखो क्या दे रहे हैं, a car travels from P to Q at a constant speed. If the speed were increased by 10 kilometer per hour, it would have taken 1 hour lesser to cover the distance. अगर मैं स्पीड को 10 से बढ़ा देता तो उसको एक घंटा कम लगता, ठीक है। अगर मतलब मैं x की बजाय x प्लस टेन से जाता तो स्पीड में गैप कितने का हो गया, 10 का, तो टाइम में गैप कितने का आ रहा है, 1 आवर का, ठीक है। If the speed were increase by 10 kilometre per hour, x की बजाय एक्स प्लस टेन से जाते, स्पीड में गैप 10 का, तो मुझे एक घंटा क्या लगता, कम लगता। पहली बात ये। दूसरी बात, it would have taken further 45 minutes lesser, further word पे ध्यान देना, further 45 minute lesser if the speed was further increase by 10 kilometre per hour, ठीक है। तो ये मत समझना फर्दर टाइम पास के लिए लिखा हुआ है। वो कह रहा है कि अगर मैं स्पीड को फर्दर 10 से बढ़ा दूं, मतलब पहले तो 10 से बढ़ाई थी, 10 और से बढ़ा दूं, तो मतलब अगर मैं पहले एक्स से जा रहा था तो अब मैं कितने से जाऊं, एक्स प्लस ट्वेंटी से जाऊं, ठीक है। तो नीचे हमारा स्पीड में गैप कितने का होगा, 20 का, तो टाइम में गैप क्या बन रहा है, it would have taken further 45 minute lesser. पहले उसको एक घंटा लेस लगता था, अब उसको फर्दर 45 मिनट और, मतलब एक घंटा और 45 मिनट, तो 60 प्लस 45 105 मिनट, तो 105 मिनट्स को आवर्स में कन्वर्ट करना है डिवाइड बाय 60। समझे इस बात को कि पहले तो एक घंटा ही कम लगता था, अब उसको फर्दर 45 मिनट और कम लगते हैं, तो मतलब एक घंटा 45 मिनट कम लग रहा है, तो 60 प्लस 45 कितना हो गया, 105, ठीक है। अब आप कैंसिल कर लो, बना लो इसको। हमने एक्स से एक्स को उड़ा दिया, हमने एक जीरो से ये एक जीरो उड़ा दी, इसको भी काट देते हैं, पंद्रह चौके साठ, फिफ्टीन सेवन जब one zero five, seven by four यहाँ से आ गया है ना। तो भाई मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, है ना, फोर टू ज़ा एट, एट से मल्टीप्लाई करोगे एट एक्स हो गया प्लस एट्टी हो गया। इधर से तो कुछ है नहीं मल्टीप्लाई करने को, यहाँ से सेवन से करेंगे, seven x plus one forty हो गया, eight x minus seven x x हो गया, एट्टी उधर जाके माइनस हो कितना हो जाएगा सिक्सटी, तो एक्स की वैल्यू आ गई सिक्सटी किलोमीटर पर आवर। तो अगर ओरिजिनल स्पीड ही पूछी गई होती, ओरिजिनल स्पीड पूछी गई होती तो मैं आंसर बता देता साठ kilometre per hour original speed है, लेकिन ओरिजिनल स्पीड नहीं पूछी गई, हमसे पूछा गया है डिस्टेंस। तो डिस्टेंस के लिए चाहे यहाँ पर डाल दो चाहे यहाँ पर डाल दो, कहीं पर भी पुट कर सकते हो। तो सिक्सटी को अगर मैं यहाँ पुट करता हूँ, एक्स की जगह पे सिक्सटी और यहाँ पे सिक्सटी प्लस टेन कितना, सेवेंटी, साठ है ये, और नीचे हमारे पास डिफरेंस टेन रहेगा और यहाँ पे आर्स कितना था वन, तो बस हो गया ये तो सात छः के बयालीस, चार सौ बीस किलोमीटर, फोर ट्वेंटी किलोमीटर, तो चार सौ बीस हमारा आंसर, ठीक है। अब तो मुझे लगता है ये कंसेप्ट आपको समझ में आ जाना चाहिए।
एक बार फिर भी मैं क्वेश्चन को और इसको रिपीट करता हूँ, ठीक है, आप लोग ध्यान से समझना। कार जो है पी से क्यू जा रही थी कांस्टेंट स्पीड पे, वो कह रहा अगर मैं स्पीड को 10 से बढ़ा दूँ तो मुझे एक घंटा कम लगेगा, मतलब x के बजाय x प्लस टेन कर दूँ तो स्पीड में गैप हो गया 10 का, हमें एक घंटा कम लग रहा था। इस क्वेश्चन में ध्यान देना था फर्दर के ऊपर। It would have taken further 45 minutes, उसको और 45 मिनट कब लगते अगर मैं और स्पीड को 10 से बढ़ा देता, ठीक है, मतलब मैं x के बजाय x प्लस ट्वेंटी से जाता तो स्पीड में गैप 20 का, तो मुझे 45 मिनट और कम लगते, एक घंटा पहले वाला 60 प्लस 45 और 105 मिनट, 105 में डिवाइड बाय 60 आवर्स में कन्वर्ट कर लिया, ठीक है। X से x कैंसिल किया, 0 से एक 0 काटा, यहाँ पे काटा 15 फोर ज़ा फिफ्टीन सेवन ज़ा फोर टू ज़ा एट, मैंने 8 से मल्टीप्लाई किया एट एक्स प्लस एटी, इधर हमारा seven, seven x plus one forty, तो एक्स की वैल्यू होगी सिक्सटी किलोमीटर पर आवर। तो 60 को आप दोनों में से कहीं भी पुट करो आपका आंसर आ जाएगा। आपने 60 यहाँ पर डाला, 60 मल्टीप्लाई बाय 70, नीचे हमारे पास 10 था गैप स्पीड का और इंटू वन, ठीक है, तो 420 किलोमीटर डिस्टेंस हो गया, ठीक है जी। तो डिस्टेंस वगैरह निकालने वाले समझ में आ गए ना। चलिए, तो अगर ये समझ में आ गए तो इस क्वेश्चन को पढ़ लो एक बार ज़रा ध्यान से, है ना, पढ़ लोगे तो फिर उसके बाद सॉल्व करते हैं। Millie and Bittu start walking towards each other at 9 a.m. from Jaipur and Kanpur respectively, ठीक है। Speed of Millie and Bittu are 70 and 90 kilometer per hour. They meet at Delhi at a certain time and have lunch together till 10:39 a.m. 10:39 तक उन्होंने लंच किया। They again start walking towards the destination. Mm, if Millie reached Kanpur on 12:27 p.m. on या at, at Kanpur on 12:27 p.m., how much time they spent together to do lunch? कितनी देर उन्होंने लंच किया ये आपको निकालना है, ठीक है। तो भाई डायग्राम मैं आपको एक बार स्ट्रक्चर क्रिएट करके दिखाता हूँ इसका ना, कि कहना क्या चाहता है वो, है ना भाई, कहना क्या चाहते हो ये देख लें पहले। मिली यहाँ से चली भाई, ये लो यहाँ बैठी है मिली, मिली यहाँ से चली, किसको मिलने चली, किसको मिलने चली भाई, बिट्टू को मिलने चली, है ना, बिट्टू के मिलने चली है। आ, 9 बजे, ये भी 9 बजे चली है, मिली जो है वो भी 9 बजे चली है, बिट्टू भी 9 बजे चला है, बिट्टू भी 9 बजे चला है। फ्रॉम जयपुर एंड कानपुर, ये जयपुर से चली है, ठीक है। हम्म, कहाँ कहाँ क्या क्या लिखे हैं, जयपुर लिखे हैं भाई, ये जयपुर से चली है। ये कहाँ से चला, ये कानपुर से चला है, ठीक है। और फिर उसके बाद करें स्पीड इसकी सेवेंटी है, इसकी स्पीड सत्तर है, इसकी स्पीड सत्तर है, इसकी स्पीड बता रखी है नब्बे है, इसकी स्पीड कितनी है? नब्बे है kilometre per hour. They meet at Delhi, वो दिल्ली में मीट किए at a certain time and have lunch together till ten thirty nine A M, और उसके बाद उन्होंने लंच किया टेन थर्टी नाइन तक। देखो ये यहाँ से चली है, ये इधर से चला है, ये मान लो ये दिल्ली आ गया, ठीक है, ये क्या आ गया दिल्ली। यहाँ पर जब ये मिले तो मिलने के बाद ये बैठ गए रोटी खाने के लिए, तो रोटी खाने के लिए बैठ गए और बैठने के बाद वो कह रहे लंच खत्म हुआ टेन थर्टी नाइन पे, ठीक है। स्टार्ट कब हुआ ये नहीं पता, लंच स्टार्ट कब हुआ ये नहीं पता, आपको ये पता लंच खत्म हुआ टेन थर्टी नाइन पे, और जब खत्म हुआ तो they again start walking toward destination. ये अपने रास्ते हैं, तुम अपने रास्ते और हम अपने रास्ते, ठीक है, दोनों अपने अपने रास्ते की तरफ चले गए। और ये बताया कि Millie reach Kanpur on twelve twenty seven, Millie जो है ना दिल्ली से चली और उसके बाद कानपुर पहुंच गई बारह सत्ताईस पे। यहाँ थोड़ी जगह बना लेते हैं, इसको हटाओ ज़रा, ठीक है। मिली को इधर जाना था ना, तो मिली जो है ना इधर पहुंच गई बारह बज के सत्ताईस मिनट पर पहुंच गई, ठीक है। और how much time they spend together to lunch, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन की इंफॉर्मेशन थी। अब यहाँ पर देखो आपके पास क्या इंफॉर्मेशन, मेरे पास दोनों की स्पीड है, मेरे पास है स्पीड सत्तर तो मिली की स्पीड है और बिट्टू की कितनी है नब्बे है, ठीक है। मिली की सत्तर, बिट्टू की नब्बे, ठीक है। अब आपको जो टाइम पीरियड पता चल रहा है, देखो कहाँ का टाइम पीरियड आपको पता चल रहा है कि दिल्ली में इन्होंने टेन थर्टी नाइन पे लंच ख़त्म किया और दिल्ली से जब मिली चली तो वो कानपुर पहुंच गई कितने बजे, बारह बज के सत्ताईस मिनट पे, ठीक है। तो मुझे ये पता चल गया कि मिली ने दिल्ली से लेकर कानपुर तक का डिस्टेंस कितनी देर में ट्रेवल किया है, ठीक है। देखो टेन थर्टी नाइन पे लंच खत्म हुआ, टेन थर्टी नाइन से लेकर ग्यारह बजे तक, ग्यारह बजे तक होते हैं इक्कीस मिनट, ग्यारह से बारह साठ मिनट और बारह से बारह सत्ताईस सत्ताईस मिनट, तो एक सौ आठ मिनट लगे किसको, मिल्ली को, कहाँ से कहाँ तक पहुँचने में, दिल्ली से कानपुर, ठीक है। देखो दोबारा इस बात को समझो, टेन थर्टी नाइन पर लंच ख़त्म हुआ और उसके बाद ये यहाँ से चली टेन थर्टी नाइन और पहुँची वहाँ पे कानपुर बारह सत्ताईस पे, तो टेन थर्टी नाइन से ग्यारह बजे तक इक्कीस मिनट वो हुए, ग्यारह से बारह साठ मिनट वो हुए, बारह से बारह सत्ताईस सत्ताईस मिनट ये हुए, टोटल मिली को एक सौ आठ मिनट लगे कहाँ से, दिल्ली से कानपुर। तो जो डिस्टेंस मिली ने दिल्ली से कानपुर का एक सौ आठ मिनट में ट्रैवल किया है, तो वही डिस्टेंस हम निकाल लेते हैं कि बिट्टू ने भी कितनी देर में ट्रैवल किया होगा, क्योंकि मेरे पास इनकी टाइम की रेशियो है, ठीक है। स्पीड सेवेंटी और नाइन्टी है तो टाइम की रेशियो होगी नाइन्टी और सेवेंटी, कैंसिल करोगे तो रेशियो आपके पास बन गई नाइन रेशियो सेवन। तो हमारे पास मिली का टाइम पीरियड था एक सौ आठ मिनट, तो मैं कहूँगा नाइन रेशियो की वैल्यू नाइन रेशियो की वैल्यू वन ज़ीरो एट मिनट्स, ठीक है। तो वन रेशियो की वैल्यू, वन रेशियो हमारे पास कितना हो जाएगा, बारह मिनट। तो हम सात रेशियो यहाँ से निकाल लेंगे, सात रेशियो ट्वेल्व सेवन ज़ा कितना, एट्टी फोर मिनट्स। मतलब बिट्टू को जो टाइम लगा, देखो जितना डिस्टेंस मिली 108 मिनट में ट्रेवल कर पा रही है, उतना डिस्टेंस बिट्टू कितने देर में कर ले रहा है, 84 मिनट्स में। तो बिट्टू यहाँ से 9 बजे चला था और 84 मिनट्स में इसने डिस्टेंस कवर किया होगा। 84 मिनट्स मतलब एक घंटा 24 मिनट, 60 प्लस 24। तो 9 बजे चला, एक घंटा 24 मिनट के बाद पहुंच गया, मतलब 10:24 पे वो दिल्ली पहुंच चुके थे। 10:24 पे वो दिल्ली पहुंचे, 10:39 पे रोटियां ख़त्म हो गई। तो इसका मतलब लंच कितनी देर हुआ, लंच हुआ 15 मिनट। तो 15 मिनट का था लंच टाइम। समझ पाए इस बात को? नहीं समझोगे अभी भी, है ना? अभी एक बारी में थोड़ा समझ में आना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। कोई बात नहीं, एक बार और मैं समझाता हूँ, आप लोग ध्यान से देखना। देखिए क्या था, मिली और बिट्टू ने स्टार्ट किया वॉकिंग, और देखो वॉक कर रहे हैं, पैदल जा रहे हैं, स्पीड देख रहे हो कितनी है, सत्तर और नब्बे। इतनी स्पीड पे कौन जाता भाई, है ना? इतनी क्या भूख लग रही थी इनको खाने की। देखो तो मिली और बिट्टू यहाँ से चले भाई, ये चले हैं सत्तर की स्पीड से, और वहाँ से वो चले हैं कितनी स्पीड से, नब्बे की स्पीड से। इधर से बिट्टू चले हैं भैया कितने की स्पीड से, नब्बे की स्पीड से, है ना। और फिर उसके बाद वो दे मीट एट दिल्ली, ये देखो यहाँ पे ये दिल्ली में आके कहीं पे मीट किए हैं, कितने बजे मीट किए हैं वो पता नहीं है। और लंच किया उन्होंने टेन थर्टी नाइन तक लंच ख़त्म कर लिया, टेन थर्टी नाइन लंच ख़त्म किया। लंच ख़त्म करने के बाद ये अपने रास्ते और ये अपने रास्ते, और हमें बताया गया मिली के बारे में। अगर हमें बिट्टू के बारे में बताया गया तो हम बिट्टू के हिसाब से देख लेते हैं। हमें बताया गया मिली ने टेन थर्टी नाइन जब लंच किया और वो कानपुर पहुंच गई बारह सत्ताईस पे। टेन थर्टी नाइन लंच ख़त्म हुआ, कानपुर पहुंच गई बारह सत्ताईस पे, ठीक है। तो हम यहाँ से यही पता चलता है भी हम यहाँ से मिली का टाइम पर निकाल लेते हैं कि दिल्ली से कानपुर तक का डिस्टेंस मिली ने कितनी देर में ट्रैवल किया, ठीक है। तो टेन थर्टी नाइन पे लंच खत्म हुआ, टेन थर्टी नाइन से ग्यारह बजे तक कितने मिनट होते हैं, इक्कीस मिनट, ठीक है। टेन थर्टी नाइन से ग्यारह बजे तक इक्कीस मिनट ही है। ग्यारह से बारह तक कितने मिनट, साठ मिनट, और बारह से बारह सत्ताईस तक कितने मिनट, ट्वेंटी सेवन मिनट्स। तो टोटल हमारे पास हो गए कितने, एक सौ आठ मिनट। तो एक सौ आठ मिनट मिली को लगे हैं दिल्ली से कानपुर तक के। तो यही डिस्टेंस हम देखेंगे कि बिट्टू को ट्रैवल करने में कितना टाइम लगता है। हमें उनकी स्पीड की रेशियो पता थी, इसकी स्पीड सत्तर है, इसकी स्पीड कितनी है नब्बे, तो टाइम की रेशियो नाइन्टी और सेवेंटी, तो टाइम हो गया इनवर्स नाइन रेशियो सेवन। मिली का टाइम पर पता था भी नो रेशियो, इसको लगा एक सौ आठ मिनट ये डिस्टेंस निकालने के लिए, तो वन रेशियो ट्वेल्व मिनट्स, तो सेवन रेशियो बिट्टू को लगे eighty four minutes. Eighty four minutes का मतलब होता है सिक्सटी प्लस ट्वेंटी फोर, एक घंटा और चौबीस मिनट। तो अगर ये चला था नौ बजे तो एक घंटा चौबीस मिनट के बाद पहुंच गया, मतलब दस बज के चौबीस मिनट पे ये पहुंच गया। दस चौबीस पे पहुंचे, दस थर्टी नाइन पे लंच ख़त्म हो गया तो छः मिनट और नौ मिनट कितने मिनट हो गए? पंद्रह मिनट इनका जो है ना लंच टाइम था, ठीक है। घर से ही बना के लाए होंगे ये, इन्होंने ऑर्डर ऑर्डर कुछ नहीं किया होगा, है ना। घर से ही बने थे आलू के परांठे और उसी पे उसको माइक्रोवेव में गर्म करके डाला मक्खन और फिर उन्होंने खा लिया, ठीक है। हाँ जी, तो आप लोगों को टाइम एंड डिस्टेंस की इतनी बातें समझ में आई, ठीक है। देखो मैंने आपको बताया था ना, ट्रेन चैप्टर हमारा टाइम एंड डिस्टेंस चैप्टर, कोई फ़र्क नहीं है। हमने जितने भी क्वेश्चन बनाए हमने स्पीड और टाइम के रेशियो से बना लिए, तो वही कंसेप्ट तो हमने ट्रेन में भी सीखा था ना। तो ट्रेन में भी हम स्पीड और टाइम का रिलेशन ही निकाल रहे थे, तो यहाँ पे भी हमने वही किया, स्पीड और टाइम का रिलेशन निकाला है। वहाँ पे ट्रेन चल रही थी, यहाँ पे मिली बिट्टू भाग रहे हैं सत्तर नब्बे की स्पीड से, ठीक है। कई बार तो ट्रेन इतनी स्पीड से नहीं भागती जितनी तेज़ी भाग रहे हैं, है ना। रजनीकांत की फैमिली से लग रहे हैं मुझे ये, उन्होंने ही रोबोट बनाए होंगे। चलिए समझ आ गया ना आपको, चैप्टर कंसेप्ट समझ में आ गया ना, ठीक है। तो बाकी हम इसके अंदर अब हम स्टार्ट करेंगे कुछ, हमने ना रेस कंसेप्ट हमने स्टार्ट करना है, ठीक है। रेस के क्वेश्चंस हमने स्टार्ट करने हैं, रेस कंसेप्ट, रेस कंसेप्ट के ऊपर एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आते हैं, तो वो हम स्टार्ट करेंगे आपकी नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिए, थोड़ी देर के बाद जाके आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। चलिए ओके, थैंक यू, बाय।